Next question. Question says a particle is simultaneously acted by two forces, uh, equal to 4 Newton and 3 Newton. The net force on the particle is, पहला ऑप्शन है 5 न्यूटन, uh, 7 न्यूटन, 3, uh, 1 न्यूटन या फिर बिटवीन 1 एंड 7 न्यूटन। नाउ बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। इस सवाल में हमें इन जनरल अपनी वेक्टर की नॉलेज से आंसर देना है। एग्जैक्टली उनके बीच एंगल क्या है ये नहीं दिया हुआ है, ये हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। नाउ एक वेक्टर दिया हुआ है आपका 3 न्यूटन और दूसरा वेक्टर दिया हुआ है अपना 4 न्यूटन। इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे, सो इन दोनों का सम 7 हो जाए ऐसा ज़रूरी नहीं है। मैं पहले भी ऐसी बातें कर चुका हूँ, क्लास में हम ऐसी बातें करते हैं कि अब हमारी Mathematics थोड़ी सी बदल गई है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे पूछूं कि 5 प्लस 5 कितना होता है, यूजुअली 9 10 तक के स्टूडेंट्स का जवाब देंगे सर ऑफ कोर्स 10, ये क्या सवाल पूछ रहे हो। लेकिन 11 की Maths, 11 की वेक्टर्स की Physics पढ़ने के बाद, बेसिक Maths पढ़ने के बाद हम 5 प्लस 5 का जवाब ऑब्वियसली 10 नहीं बोलेंगे। इट विल डिपेंड उन दोनों के बीच एंगल क्या है, बिकॉज 5 प्लस 5 अगर ये दो वेक्टर क्वांटिटीज़ हैं, दो डिस्प्लेसमेंट है, दो वेलोसिटीज़ हैं या फिर दो फोर्सेज हैं, इन दोनों का सम मिला के आपका 0 भी हो सकता है और 10 भी हो सकता है, या फिर कोई भी नंबर उनके बीच में। अगर दोनों सेम डायरेक्शन में तो ऑफकोर्स 10 हो गए, अपोजिट डायरेक्शन में तो ऑफकोर्स 0 हो जाएंगे, और अगर 90 का एंगल है, 120 का एंगल है तो इनकी अलग-अलग वैल्यू हो सकती है। ठीक है, सिमिलरली अगर हम 3 प्लस 4 करें यहाँ पे, तो इस सवाल में हमें दिया हुआ है 3 प्लस 4 कितना होएगा। इसका जवाब ऑब्वियसली 7 नहीं है, बिकॉज इट विल डिपेंड कि उनके बीच एंगल क्या है। मिनिमम वैल्यू अगर हम इसकी पॉजिटिव वैल्यू देख रहे हैं तो मिनिमम वैल्यू इसकी जो आएगी वो दोनों का डिफरेंस है विच विल बी 1, और मैक्सिमम वैल्यू होएगी 7, और एनीथिंग इन बिटवीन, कोई भी नंबर इनके बीच में हो सकता है, इवन इन डेसिमल ये नंबर पॉसिबल है। सो हमारा आंसर इस सवाल का सही जवाब होएगा D, which is between 1 newton and and 7 newton.